Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की जो रेसिपी है वह बच्चों के संपूर्ण विकास या ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। न्यूट्रिएंट से भरपूर यह रेसिपी बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और इसका टेस्ट भी बच्चों को बहुत पसंद आता है। इसे आप अपने बच्चे को ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कभी भी बना के खिला सकते हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कुकर को गर्म कर लिया है। इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा इसमें बहुत थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। बहुत थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। हींग बच्चों के डाइजेशन में हेल्प करती है और बच्चों में गैस भी नहीं बनती, तो ज़रूर ऐड करें। इसमें थोड़ी सी प्याज को बारीक काट कर ऐड करेंगे। एक लहसुन की कली को बारीक काट कर ऐड करेंगे। इसको कलर चेंज होने तक भुनेंगे। एक छोटा आलू लिया है जिसको अच्छे से धो लिया है। इसका छिलका निकाल कर छोटा-छोटा काट लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें क्योंकि आलू कटने के बाद काला पड़ जाता है। कटे हुए आलू को कुकर में ऐड करेंगे। आधी गाजर ली है, इसका भी छिलका निकाल देंगे और छोटा-छोटा काट लेंगे। इस कटी हुई गाजर को कुकर में ऐड कर देंगे। थोड़ी सी ब्रोकली ली है, अगर ब्रोकली नहीं है तो आप गोभी भी यूज़ कर सकते हैं। ब्रोकली या गोभी साफ करने का तरीका यह है कि इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करें, थोड़ा सा नमक ऐड करके इसे पाँच मिनट के लिए रख दें, उसके बाद यूज़ करें। अब साफ की हुई ब्रोकली को कुकर में ऐड कर देंगे। थोड़े से मटर के दाने लिए हैं, इनको भी कुकर में ऐड कर देंगे। इन सबको आधा से एक मिनट के लिए भूनेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अगर बच्चा टेन मंथ से छोटा है तो नमक ना डालें। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करके कुकर का ढक्कन लगाकर दो सीटी आने तक पकाएंगे। दो सीटी के बाद कुकर का प्रेशर रिलीज कर दें और चेक कर लें कि सब्जियां अच्छे से पक गई हैं या नहीं। अगर पक गई हैं तो मैशर या स्पून से इसको अच्छे से मैश कर लें। दो चम्मच के करीब पोहा लिया है, इसको पानी से साफ कर लें। साफ किए हुए पोहे को कुकर में ऐड कर देंगे। एक चम्मच के करीब रोस्ट की हुई सूजी ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
इसमें आधा गिलास के करीब पानी ऐड करेंगे। इसे तीन मिनट के लिए पकाएँगे, जिससे सूजी अच्छे से फूल जाए। जैसे ही सूजी अच्छे से फूल जाएगी और हलवे जैसी कंसिस्टेंसी आ जाएगी, गैस की फ्लेम को बंद कर दें। आप चाहें तो आखिर में थोड़ा सा घी ऐड कर सकते हैं और हल्का गर्म बच्चे को खिलाएँ।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।